पाकिस्तान के पूर प्लेयर ने बल्ले से मचाई तबाही, T20 क्रिकेट में किया नया चमतकार साल 2016 के बाद पहली बार हुआ T20 क्रिकेट में बड़ा करिश्मा सन्यास ले चुके इमाद वसीम ने बिग बैश में मचाई तबाही पाकिस्तान के इमादवशीम ने इंटरनाशल क्रिकिट से लिया है सन्यास अप्रिल में नीउजिलंड के खिला था अकरी इंटरनाशल मैच आठ साल करहा है करिये पाकिस्तान टीम के एक्स आलराउंडर इमादवशीम इस समय बिग बैश लीग खेल रहे है इमाद वसीम ने टीटविंटी क्रिकेट में एक साल के दोरान एक हजार रनस बनाने और पचास विक्ते लेने वाले दुनिया के छुथे किलाडी बन गए है इससे कबल जो کलाडी ये एिज़ाद हासल करने में कामयाब हुए उनमें केरन पुलाड अजर ममूद और आंद्रे रसल शामिल हैं इमाद वसीम ने बिग बिश लीग में मेलबर्ण स्टार की जानब से आज अपना पहले मैच खेला जिस दोरान उनों ने दस गेंदू पर 14 रंस बनाए और टीम की जीत में एहम किरदार अदा किया यहां यह बात भी काबल जिक्र है कि इमाद वसीम ने हाल ही में कौमी किरकेट टीम से रिटायर मिंटी का एलान कर दिया था तमाम फार्मेंट से रिटायर मिंटी के अचानक एलान ने बहुत से लोगों को शदीद हैरान भी किया जबकि वो अपने केरियर के बहतरीन परफॉमिस दे रहे थे और अब भी दे रहे हैं अब टीट्वेंटी वर्ल्ड कप सर पर मजूद है लेकिन अफसोस कि इमाद वसीम जैसा बहतरीन किलाडी इस वर्ल्ड कब में नहीं होगा दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इमाद वसीम वर्ल्ड कप से पहले रिटार्मिंटी वापस ले लेंगे या नहीं केमेंट सेक्शन में अपनी राई का इसार सरूर कीजिएगा करियर 8 साल कर रहा आए हाथ के और्थोडॉक्स स्पिनर इमाद ने 55 वंडे में 44 विकेट और 86 टी ट्वेंटी में 65 विकेट लिये महीं उन्होंने वंडे में 986 रन और टी ट्वेंडी में 486 रन बनाए इमाद पाकिस्तान सुपर लीग में कराची किंग्स का हिस्सा आए चाहिजी बेल्स क्रिकेट पर ज्यादा ध्यान लगाने की बात कही थी